Hello everyone, this is Meenakshi and welcome to Guidely. So guys, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है before SBI clerk mains, because last के 10 days are really very very important कि आपको कैसे पढ़ाई करनी है, प्रायोरिटी लिस्ट में क्या रखना है। तो आपका बिना टाइम वेस्ट करते हुए और क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जीए के, सारी चीज़ें हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। ठीक, तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि 10 डेज़ के प्लान में तो क्या चीज़ें हम प्रोवाइड कर रहे हैं और क्या चीज़ें आपको अपने एंड से करनी है वो देखना है। सबसे पहली बात आती है कि जनरल अवेयरनेस का सेक्शन, क्योंकि लास्ट के टाइम पे हम सबसे ज़्यादा क्या पढ़ते हैं, जीए पढ़ते हैं, राइट। तो जीए में भी हम क्या पढ़ते हैं, अब देखो टाइम क्या है आपका, जनवरी में पेपर होना 15 जनवरी तक, तो कहाँ तक की जीए पढ़नी है आपको, ठीक है। आप 5 से 6 जनवरी तक की जीए पढ़ सकते हो, लेकिन मैं आपको बताऊँ तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर को बहुत अच्छे से करिए, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि आपके 25 टू 30 मार्क्स जीए में आ जाए तो ये 3 महीने आप अच्छे से पकड़ लीजिए कि आपको पढ़ने और 10 दिन में आराम से कंप्लीट होगा अगर आप 2 दिन में 1 मंथ ख़त्म करते हो, ठीक है। अब ये नहीं है कि आप बहुत डिटेल में जाओगे, न्यूज़ कैसी कैसी आपको कवर करनी है वो मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। जैसे कि अगर हम देखें जिस हिसाब से sbi का पैटर्न है या ibps का पैटर्न है, किस हिसाब से वो क्वेश्चन पूछ रहा है, जिनसे आपको क्वेश्चन मिलते ही मिलते हैं। अब बात ये आती है ना कि वो क्वेश्चन डिटेल में आ जाते हैं तो आपको दिक्कत हो जाती है, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि वो कुछ आउट ऑफ द बॉक्स पूछता है, बट उन्हीं क्वेश्चंस को रिलेट करके, मतलब क्वेश्चंस को थोड़ा डिटेल में पढ़ना है। जैसे आपके क्वेश्चंस पोर्टल से आ जाते हैं, अपॉइंटमेंट हो गए आपके, ठीक है, कोई भी वुमेन ने कुछ किया है, फर्स्ट वुमेन, या फिर कोई भी न्यूज़ में वुमेन रही स्पेशल वो आ जाता है, फीफा हुआ है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते ही आते हैं, ठीक है। कभी कोई स्टेट न्यूज़ में है, रैंकिंग है, इंडेक्स है, ठीक है। तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस तो आपको छोड़ने ही नहीं है कि लाइक इस तरह के कोई भी क्वेश्चंस आपको दिखते हैं, ठीक है। अभी आपकी सेंचुरी से रिलेटेड हो गए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं। तो जो न्यूज़ में आपको लगता है 6 महीने की, आप उनको कर सकते हैं। यूट्यूब पे कोई भी वीडियो डालोगे या फिर सर्च करोगे तो वो सारी चीज़ें आपको पर्टिकुलर टॉपिक वाइज भी मिल जाती है, तो एक बार उनको गो थ्रू कर देना है, ठीक है। तो इससे क्या है कि इस तरह के क्वेश्चंस आपके सामने से नहीं छूटेंगे, राइट। ये पॉइंट हो गया। स्पोर्ट्स से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आपके आएंगे, जितने भी अभी रिसेंटली स्पोर्ट्स हुए हैं, मान लो किसी ने संन्यास ले लिया है या कोई भी हो, उसने कितने गेम्स जीते हैं, इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इन पॉइंट्स को आपको ध्यान रखना है। इसके लिए आपको 500 क्वेश्चंस Guidely की तरफ से लास्ट टाइम रिवीजन के लिए फ्री पीडीएफ के फॉर्म में प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो आप इनको कवर कर सकते हो, ठीक है। अभी जिनका भी प्री निकला है उनके लिए गूगल फॉर्म हमने पहले ही बोला था कि आपके लिए फ्री गिव अवे किया गया है, जिसमें आपको 5 फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिल रहे हैं, ठीक है, मेंस के, sbi clerk के। तो ये आपको करना है, ठीक है। मॉक टेस्ट अब देखो 10 दिन बचे हैं, तो आप अगर डेली बेसिस पे मॉक टेस्ट लगाओगे तो वो मे भी उतना प्रोडक्टिव आपके लिए ना रहे, बिकॉज आपको पता है सब में सेक्शनल टाइमिंग है, राइट। तो पढ़ने का तरीका क्या होना चाहिए, आपके पास ये दस दिन है तो मैं आपको बोलूँगी आप मैक्सिमम पाँच से छः मॉक दे पाओ तो इतना काफ़ी है आपके लिए इन दस दिनों में, ठीक है। इसके अलावा आपकी प्रायोरिटी लिस्ट में क्या है कि जैसे आपका क्वांट सेक्शन है, ठीक, क्वांट में आपको क्या करना है तो ये समझ में आया, 500 क्वेश्चंस आपको ये मिल जाएंगे। बाकी आप कोशिश करो कि लास्ट के तीन महीनों को बहुत अच्छे से कर पाओ, ठीक है। कहीं से भी पढ़ो, क्विज फॉर्मेट में पढ़ो, जैसे भी पढ़ो, ठीक है, बट अच्छी न्यूज़ जो है, जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, उनको आप अच्छे से कवर कर लीजिएगा। अब बात आती है क्या, अगर मैं आपसे बोलूँ क्वांट सेक्शन की, ठीक है, तो क्वांट के लिए देखो क्या है, क्वांट में आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। अभी देख रहे हो कि पेपर जो क्वांट का है, अगर हम बात करें चाहे प्री हो या मेंस हो, क्वांट आपका लेंदी आ रहा है या क्वांट में आपको दिक्कत आ रही है, ठीक। क्वांट के लिए आपको क्या करना है, अभी मेरी तबीयत थोड़ा सा ठीक है, ठीक है, अभी मुझे खांसी है, लेकिन फिर भी मेरा ये आपसे प्रॉमिस है कि आपको डी आई इस लेवल की सारी मैं करवाऊंगी, जितने भी आपके टॉपिक से डीआई बन सकती है, ठीक है। आपको वो वीडियोस देख लेने, ज़्यादा टाइम आपका लेना नहीं है, हो सका तो रिकॉर्डेड लेक्चर आ जाएंगे या एक दो लेक्चर में ख़त्म वो काम, ठीक है। आपको ज़्यादा वीडियो लास्ट में मुझे नहीं देनी है, ठीक है। तो डीआई आपके एग्जाम में किससे इंपॉर्टेंट बनती है, तो अब सबसे बड़ी बात है जैसे टाइम एंड वर्क है आपका, टीएसडी है आपका, प्रॉफिट एंड लॉस है, मेंसुरेशन है, प्रोबेबिलिटी है, राइट, मिक्सचर एलिगेशन। तो ये जो टॉपिक है इनसे लगभग आपके आसपास डीआई आपकी दिखती रहती है, ठीक है। तो इनके कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर है तो अच्छी बात है, कोई टॉपिक आपका नहीं क्लियर है तो लास्ट में उस पर वेस्ट करने का, टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। इसके अलावा आपके एग्जाम में नंबर सीरीज मिलेगी, आपको क्वाड्रेटिक मिलेगी, अलजेब्रा बेस्ड हो गई, Q one Q two based हो गया, आपके अर्थमेटिक हो गए, डेटा सफिशिएंसी होगी, तो इस तरह के टॉपिक आपको मिलते हैं। तो ये कहाँ से आपको पढ़ने हैं, ठीक है। दो तरीके हैं आपके पास, एक तो मॉक टेस्ट, ठीक है, मॉक टेस्ट लगाओगे तो सारी चीज़ें आपकी कवर होंगी उसमें। दूसरा पॉइंट है, आपको फिफ्टीन डेज का PDF bundle target free provide किया जा रहा है, तो आप वहाँ से भी जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो आपको वहाँ प्रैक्टिस के लिए मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। बाकी डोंट वरी, इनकी क्लासेस लेक्चर्स कुछ मैं भी आपके लूँगी, चार पाँच लेक्चर BEFORE SBI CLERK में, जो आपको बहुत फ़ायदेमंद रहने वाले हैं, ठीक है, परेशान मत होना। रीजनिंग के लिए क्या है, देखो रीजनिंग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका मॉक टेस्ट या सेक्शनल टेस्ट, ठीक है। आप जितना हो सके इसकी जो प्रिपरेशन करो वो मॉक टेस्ट या सेक्शनल टेस्ट के थ्रू करो, ठीक है। क्यों, इससे फ़ायदा आपको ये होगा कि जैसे मान लो हम देखें कुछ पजल्स है, तो सारी पजल वैसे भी आप एग्जाम में नहीं बना पाते हो, ठीक है। अब SBI CLERK है तो मे भी कुछ अच्छी मिलेंगी और पेपर ईजी तो नहीं आता, मॉडरेट रहता है, हाई भी हो सकता है थोड़ा, ठीक है। तो अब लॉजिकल रीजनिंग का भी पार्ट आता है, क्रिटिकल रीजनिंग का भी पार्ट आता है। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या बनता है, आपको पता है कि आप मिसलेनियस से ज़्यादा मार्क्स गेन कर पाते हो रीजनिंग में। अगर मैं सीरियसली बताऊं, मैं अपने टाइम पे भी यही काम कर पाती थी कि यहाँ से मैं ज़्यादा मार्क्स गेन कर पाती थी। अब किसी कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका पजल पे बहुत अच्छा कमांड होता है, तो आप उसको फॉलो कर सकते हो। लेकिन ये सिचुएशनल है, हर स्टूडेंट के लिए फॉलो नहीं होता है, क्योंकि अगर आप फंस गए पजल में दिक्कत होती है। ऐसा नहीं सारी पजल करने लायक नहीं होती, कुछ पजल्स ऐसी भी आती हैं क्लरिकल लेवल में जो प्रीलिम्स लेवल की होती है, एक आध वेरिएबल ऐड कर देता है, डुएबल होती है। तो इनको आप करना सीखिए कि आपको कहाँ पर क्या चीज़ करनी है, क्या छोड़नी है। मिसलेनियस पे ज़्यादा फोकस करें और स्टेटमेंट वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, लाइक आपका क्रिटिकल रीजनिंग बेस्ड जो क्वेश्चंस हो गए, उनमें आपको श्योरिटी हो तभी करिए, अदरवाइज नंबर ऑफ अटेम्प्ट बढ़ा के नेगेटिव करने से आपका सिलेक्शन नहीं होना है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है रीजनिंग के सेक्शन में, ठीक है। बाकी जीए सेक्शन में मैंने आपको बताया आपको कैसे पढ़ाई करना है। बात रही इंग्लिश की, तो इंग्लिश के लिए भाई कुछ भी लास्ट टाइम पे ऐसा नहीं है जो आप नया कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट और सेक्शनल टेस्ट ये आप कर सकते हैं। मेरे हिसाब से मॉक टेस्ट के थ्रू आप जाइए, ज़्यादा बेटर है, क्योंकि अलग से प्रैक्टिस करने का कोई मतलब नहीं है। हाँ, आप ये काम कर सकते हो कि आपके जितने भी एग्जाम हुए हैं उनके मेमोरी बेस्ड मेंस के पेपर आप लगा सकते हो, ताकि आपको थोड़ा हिंट आइडिया मिल जाए। Otherwise it's all about understanding, understanding अच्छी है देन तभी आप यहाँ पर आप दस दिन में कुछ भी बिल्ड कर पाओगे। बट हाँ, बाकी के जो तीन सेक्शन है उनमें आपको कैसे पढ़ना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। दैट मीन्स आपको इन दस दिनों के अंदर पाँच से छः मॉक टेस्ट देने हैं। जीए में टॉपिक वाइज क्या टॉपिक्स पे ज़्यादा प्रायोरिटी पे फोकस करते हुए पढ़ना है वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्योंकि जीए में हर कुछ लगता है ये इंपॉर्टेंट है वो इंपॉर्टेंट है, बट आप लास्ट ईयर के या इस साल के पेपर को आप कभी भी देखो कैसे क्वेश्चंस वो पूछ रहे हैं, ठीक है। तो उनसे रिलेटेड आपका D I C G C से रिलेटेड क्वेश्चंस आए थे लास्ट टाइम पे, तो आपके बैंकिंग अवेयरनेस से रिलेटेड इतने क्वेश्चंस होते हैं, आप उनको कर सकते हो। मैंने बताया भी था आपको कैसे पढ़ना है, अगर आप किसी को फॉलो करते हो तो आप टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन कर लो। आपको अगर जीए सेक्शन में दिक्कत आ रही है, बैंकिंग स्मार्टली मैं आपको और अच्छे से गाइड कर दूंगी कि आप इन दस दिनों में कैसे करोगे, ठीक है। ये पॉइंट आपका हो गया। तो पाँच से छः मॉक टेस्ट दीजिए, जीए सेक्शन को अपना स्ट्रॉन्ग करिए, ठीक है। लास्ट टाइम पे कुछ नया पढ़ने की कोशिश मत करो, कुछ नए वीडियोस लगाने की कोशिश मत करो। क्वांट सेक्शन में आपको दिक्कत होती है तो उसके लिए आपके एग्ज़ाम ओरिएंटेड चार से पाँच सेशन मैं आपके लूँगी ताकि आपको दिक्कत ना आए, ठीक है। आपके जो भी आने वाले एग्ज़ाम है तो एग्जैक्ट ये SBI clerk mains को ही डेडिकेट करते हुए बनेंगे। बहुत ज़्यादा high S B I P O वाला मैं नहीं पढ़ाऊँगी जैसा रुद्रा द रोर में आपका चल रहा था, ठीक है। So don't worry. And classes आपकी कल से मैं स्टार्ट करूँगी, ठीक है। अगर आज हिम्मत रही तो आज लूँगी, नहीं कल से स्टार्ट करूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है बोलने में। अभी भी मेरी सांस बहुत फूल रही, लेकिन मुझे ये वीडियो बनाना था इसलिए मैंने आपकी बनाई है। आपको कोई दिक्कत हो आप पूछ लेना, ठीक है। अभी ये आपका मेंस का पूरा वो है कि कैसे आपके एग्जाम में आना है। तो गाइस देखो फोर्टी मार्क्स का ये आना है, फोर्टी क्वेश्चन ये रहना है पैंतीस मिनट में, ठीक है। तो पैंतीस मिनट में तो इंग्लिश लैंग्वेज में ज़रूरी नहीं है सारे क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। आप पंद्रह से बीस क्वेश्चन भी करके आ रहे हो तो ध्यान रखो कि एक्यूरेसी मेंटेन करिए, because accuracy is really very important for mains examination. तो इस इस सेक्शन में आपको इस पॉइंट पर जीतना है, ठीक है, अगर आप चाहते हो सिलेक्शन। दूसरा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में आपके पास बहुत सारे क्वेश्चन है, पचास क्वेश्चन है जिसमें डुएबल डेफिनेटली आएंगे, ठीक है। आपने अगर टॉपिक नहीं पढ़ रखे ये आपकी गलती है, लेकिन एटलीस्ट मैं बोलती हूँ कि अर्थमेटिक में भी छः से सात टॉपिक अच्छे से स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, ठीक है। परसेंटेज रेशियो मिलाकर वो तो है ही है, वो तो बेस है, आप डी, डी आई भी नहीं कर पाओगे अगर वो नहीं है। इसके अलावा आपके मिसलेनियस में आ जाते हैं, कभी अप्रॉक्सीमेशन दे दिया, नंबर सीरीज दे दी, क्वाड्रेटिक दे दी, क्यू वन क्यू टू दे दिए, तो उनसे आप मार्क्स गेन कर सकते हो, ठीक है। तो आप अगर आपको डी आई में डर लगता है पहले जंप करने में, तो आप पहले यहाँ से मार्क्स अपने गेन कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आपकी मॉक टेस्ट में प्रैक्टिस होंगी तो आपको और आइडिया लगेगा, ठीक। रीजनिंग एबिलिटी में आप देखो, पहले पजल पे कभी भी मत जाओ, पहले मिसलेनियस पार्ट पे देखिए कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके ऊपर है। पजल में भी आपको जो लगता है ज़्यादा वेरिएबल बेस्ड है, ज़्यादा लेंथी पजल है, उसको टच करने की कोई ज़रूरत नहीं है, पहले टाइम वेस्टिंग है, कुछ भी मतलब नहीं है। सेक्शनल टाइमिंग है, सबसे अच्छी बात यह है, तो आपके पास हर एक सेक्शन के लिए टाइम डिवोटेड है, आपको दिक्कत नहीं आएगी। जीए में तो टाइमिंग की तो कोई बात नहीं, बट ये जो पचास क्वेश्चन होते हैं ना, इसमें एक्यूरेसी बहुत बिगड़ती है, हम नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स बढ़ाने के चक्कर में गलती करते हैं, वो आपको नहीं करनी है। जीए में जब भी फाइनल रिजल्ट आता है ना, तो जितने भी टॉपर होते हैं या फिर जिसके भी मार्क्स देखो पंद्रह नंबर बीस नंबर ऐसे होते हैं, ठीक है, पर अटेम्प्ट सब करके आएंगे पैंतीस या चालीस, ठीक। गलतियां होती है, तो वही मैं बोलती हूँ कि वो प-, पंद्रह करने से बेहतर है ना कि वो आप पैंतीस करके आ रहे हो और पंद्रह पे पहुंच जा रहे हो, इससे बेटर है बीस भी अटेम्प्ट करें और बीस के बीस हो सही है, तो इससे तो बेटर है ना। तो मेरा बस कहने का यही मतलब है कि जियो को थोड़ा सा स्मार्टली अप्रोच करें ताकि आप कम में भी अच्छा परफॉर्म कर पाएँ, ठीक है। इसके अलावा आपका कोई डाउट हो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी आपको फॉर्म दिया गया है तो ये आपको Guidely की तरफ से प्रोवाइड किया जा रहा है गाइस। फाइनल बूस्टर जिसमें five full length mock test मिल रहे हैं, फ्री हैं, ठीक है। काफ़ी लास्ट टाइम पे हम जो भी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं एग्जाम ओरिएंटेड आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो करिएगा। फाइव सेक्शनल टेस्ट मिल रहे हैं, fifteen days target PDF bundle मिल रहा है। ये आपका जो फाइव हंड्रेड सी ए क्विज हम दे रहे हैं ये पाँच जनवरी से आपका अवेलेबल होगा, ठीक है। बाकी ये सारी चीज़ें आपकी एक्टिवेट हो चुकी हैं ऊपर वाली, एग्जैक्टली एग्जाम बेस्ड है सब कुछ आपके लिए सेलेक्ट करके यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। आपने अगर प्रीलिम्स का एग्ज़ाम दिया हुआ है तो आपको एक फॉर्म दिया जा रहा है, नीचे कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगी, उससे आप फिल करोगे तो उसके बाद आपका ये एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। आपने कोई भी कोर्स ले रखा, क्योंकि फ्री है ये, ठीक है, तो आपने कुछ भी ले रखा हो डजेंट मैटर, बट आपको ये काम करना पड़ेगा तो आपका ये एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। और Video Solution भी मिलेगा। ये जो पंद्रह दिन का टारगेट दिया गया है, पंद्रह दिन का टारगेट दिया गया है, बट I know आपके पास इतना टाइम नहीं है, तो आप पहले प्रायोरिटी लिस्ट पर इसको और जीओ को देखोगे, ठीक है। उसके अलावा आपको क्वांट की क्लासेस में कुछ प्रोवाइड करूँगी, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर। कोई डाउट हो आपको प्रिपरेशन से रिलेटेड आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। मिलते हैं, बहुत सारा गैप हो गया आई नो, बट हम क्लासेस स्टार्ट करेंगे, ऐसे लास्ट टाइम पे तो मैं नहीं छोड़ने वाली, तो कल से पक्का, ठीक है। तो चलो बाय बाय, टेक केयर।